दोस्तो अगर आपने कार रेसिंग मुवाइल गेम खेला होगा तो आप जानते होंगे कि डिफ्ट जितना आसान दिखता है उतना होता नहीं है लेकिन कुछ रियल ड्राइवर ऐसे भी हैं जो ऐसे कार स्टन्ट बहुत आसानी से कर लेते हैं आज की वीडियो में हम ऐसे ही शा पैरलल पार्किंग पैरलल पार्किंग किसी कला से कम नहीं है क्योंकि ऐसा हर कोई नहीं कर सकता पैरलल पार्किंग बहुत ही मुश्किल पार्किंग होता है अच्छे अच्छे एक्सपर्ट ड्राइवर भी पैरलल पार्किंग नहीं कर पाते हैं लेकिन चाइना का ये आदम पेरलल पार्किंग में एक्सपर्ट है इस आदमी का नाम हैन यू है हैन यू ने 2012 में पेरलल पार्किंग का गेनस वर्ल्ल रिकॉर्ड बनाया था जिसमें उनके कार की लंबाई पार्किंग की लंबाई इसे केवल 15 सिंटीमीटर जादा थी और यही नहीं दोस्तो इस आदमी ने दो साल बाद अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया जिसमें इसके कार की लंबाई पार्किंग से आठ सेंटीमीटर अतिरिक थी या बस हाइबे पे अपने यातरी लेके जा रही थी लेकिन रास्ते में एक टनल आ गया सब को लगा कि टनल से बस का निकलना नामुम्किन है क्योंकि टनल काफी छोटा है इसलिए सब ने ड्राइवर को यूटन लेने को कहा क्योंकि अगर एक बार बस टनल में फस गई तो यातरियों का निकलना भी मुश्किल हो जाएगा और ट्रैफिक जाम भी लगना शुरू हो जाएगा लेकिन ड्राइवर ने बस को टनल से निकालने की सोची ड्राइवर की स्किल की वज़ह से बस टनल से निकल गई दोस्तो अब आप इस ड्राइवर को क्या कहोगे एक्सपर्ट या जादुगर साधारें ड्राइवर को 8 घंटे से ज़्यादा ड्राइव करने की सला नहीं दी जाती चुकि ऐसा करने से ड्राइवर का कंसेंट्रेशन बिगड सकता है और एक्सिडेंट के चांस बढ़ जाते हैं लेकिन बात करें किसी सहर की तो ड्राइवर आधा से ज़्यादा टाइम ट्राइविक में फसे रहते हैं लेकिन दोस्तो आठ घंटे ड्राइव करना रिकॉर्ड भी हो सकता है स्वीडन के इस प्रोफेशनल ड्राइवर ने लगातार आठ घंटे ड्रिफ्ट करने का रिकॉर्ड बनाया आठ घंटे में इसने 374 किलोमेटर ड्राइव किया ड्राइवर ने पहले भी रिकॉर्ड बनाने की कोशिश की लेकिन फ्यूल खतम हो जाने के कारण वो ऐसा नहीं कर पाता था फिर इस प्रोब्लम से बाहर आने के लिए उसने एक और कार का इस्तमाल किया दूसरी कार में फ्यूल से भरा टैंक था और वो बिना रुके चलते हुए ड्राइवर के कार में फ्यूल भर देता था रिवर्स ड्राइविंग रिवर्स ड्राइविंग करना जागा तर ड्राइवर को पसंद नहीं होता लेकिन कुछ ड्राइवर ऐसे भी हैं जो रिवर्स ड्राइविंग करना पसंद करते हैं जैसे भारत का ये ड्राइवर इस driver का नाम हरपृत है जो की भटिंडा से है या 12 साल से reverse driving कर रहे हैं और 12 साल में लगबग 65,000 km reverse driving कर चुके हैं हरपृत का reverse driving करने का कोई सौक नहीं था एक बार इनकी कार बीच में ही खराब हो गई थी और घर पहुचने के लिए इन्होंने रिवर्स ड्राइविंग की फिर उसके बाद या आज तक नहीं रुके यही नहीं दोस्तो हर पीत ने रिवर्स ड्राइविंग करने के लिए अपनी कार भी मोडिफाई कर दी और हर पीत ने एक ड्राइविंग स्कूल भी खोल रखा है दूसर चाहें आपको ड्राइविंग आती हो या नहीं आती हो लेकिन ये बात तो आप जानते ही होंगे कि जितनी बड़ी गाड़ी होगी उतना ही मुश्किल उसे पार्क करने में होगा हलाकि गाड़ी के पार्किंग को आसान करने के लिए कार में पीछे रिव्यू कैमरा भी होता है लेकिन कुछ ड्राइवर को पार्किंग के लिए किसी कैमरे की जरूरत नहीं होती है जैसे कि इस ड्राइवर को देखिये जो एक ड्राइविंग कॉमपरीशन में बेस्ट ड्राइवर का खिताब जीतने के लिए अपनी कला का प्रदर्शन कर रहा है ड्राइवर इस बड़े ट्रक को ऐसे घुमा रहा है जैसे कोई खिलो ना हो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं और अगर आप चैनल पे नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अपना समय देने के लिए धन्यवाद